BOTANYlecture के सभी वीडियोज को पाने के लिए सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें। गाइज, इसी के साथ आपको इन्फॉर्म कर देना चाहता हूं कि BOTANY के सभी टॉपिक की short Notes अब आपको BOTANYlecture में अवेलेबल हैं, जिसे आप सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप पर ही प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको बता देना चाहता हूं कि Algae का ब्रायोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म में टैक्सोनॉमी, मार्फोलॉजी, एनाटॉमी, एम्ब्रियोलॉजी ये मर्ज कर दिया गया है उसी में। इकोनॉमिक BOTANY, फंजाई, ये, ये छह टॉपिक हो गए। उसके बाद दूसरे साइड में आप देख सकते हैं microbiology, lichen, virus, soil science, ecology, plant physiology, plant pathology, biochemistry और उसके बाद बायोटेक्नोलॉजी, बायोस्टैटिस्टिक्स। ये 16 ऐसे टॉपिक हैं BOTANY के जिनकी short Notes अब आपके BOTANYlectures में अवेलेबल हैं। दोस्तों, इन सभी नोट्स को प्राप्त करने के लिए आपको संपर्क करना होगा व्हाट्सएप पर। नीचे दिए गए जो नंबर है उस पर आपको सेंड करना है मैसेज अपने नाम और क्लास के साथ, साथ ही साथ कौन से टॉपिक का आपको नोट्स चाहिए वो सभी आपको व्हाट्सएप पर सेंड करना होगा। डिटेल्स आपको वहां पर प्राप्त हो जाएगी। हेलो गाइज, वेलकम बैक। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BOTANYlecture में। गाइज, आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे fruits. इकोनॉमिक BOTANY का ये टॉपिक है। इसके पहले इकोनॉमिक BOTANY से कई ऐसे लेक्चर हैं जो हमने अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखिएगा। तो ये लेक्चर आपको बता देना चाहता हूँ BSc 4th semester में भी है और साथ ही साथ MSc 2nd semester में भी सेम यही टॉपिक दिया गया है। तो जितने भी इकोनॉमिक BOTANY के लेक्चर्स अपलोडेड हो रहे हैं उन सबको आप सभी वॉच करिए। सेकंड सेमेस्टर एमएससी और फोर्थ सेमेस्टर बीएससी वाले ज़रूर देखिएगा, ठीक है। अगर आप सिद्धार्थ विश्वविद्यालय से हैं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि इसके अंतर्गत जो मेन मेन पॉइंट हम अंडरलाइन करते जाते हैं उसको ज़रूर आपको देखना चाहिए, ठीक है। जिसको बोलता हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके एग्जाम यानी BSc 4th semester वालों का ऑब्जेक्टिव टाइप के हो चुके हैं। अदर यूनिवर्सिटी अगर आप हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जैसे यहाँ पर दिया गया पूरा डिटेल्स में आप नोट्स बनाइए और लिखिए, तैयार करिए, ठीक है, बेटर होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं fruits. तो दोस्तों fruits होता क्या है, कैसे fruits का फॉर्मेशन होता है, ये आप देख लीजिए। सबसे पहले morphologically a fruit is a seed bearing portion of the plant. Seed bearing portion मतलब fruits क्या होता है, ऐसा पोर्शन होता है जिसमें सीड पाया जाता है। तो seed bearing portion of the plant which consist of the ovary and its different contents. मतलब सीड बियरिंग पार्ट प्लांट का जिसमें सीड पाया जाता है, ठीक है, जो कि मोस्टली बना होता है किससे, ओवरी से। मतलब जो ओवरी होती है वही fruits में कन्वर्ट हो जाती है, वेल डेवलप होने के बाद कन्वर्ट हो जाती है, उसी को हम fruits कहेंगे। यानी कि कहा जाए, सिंपल भाषा में कहा जाए तो fruits का फॉर्मेशन किससे होता है, ओवरी से होता है। ओके, अब इस बेसिस पे fruits जो होते हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं, यानी कि fruits can be classified into three categories. Fruits के बारे में डिटेल्स अगर आपको पढ़ना है, कितने टाइप का होता है, कौन-कौन से उसके अंदर फर्दर डिफरेंशिएटेड किए गए हैं, अगर इसके बारे में डिटेल आपको देखना है तो एक लेक्चर fruits का ऑलरेडी बन चुका है और उसका लिंक भी हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं। आप आसानी से उसको जाइए, वॉच करिए और सीधा-सीधा अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो सीधा playlist में आप जाइए, चैनल पे playlist बनी हुई है BSc 2nd semester की, उसमें आपको वो मिल जाएगा और MSc 2nd semester के playlist में भी ये मिल जाएगा डिटेल्स में। ओके, चलिए, तो fruits जो होते हैं गाइस वो थ्री टाइप्स के होते हैं। सिंपल fruits होता है। अब सिंपल fruits का फॉर्मेशन कैसे होता है ये जान लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे develops from a single ovary, अगर किसी सिंगल ओवरी से फॉर्मेशन हो रहा है fruits का तो that is a simple fruits, ऐसे fruits को सिंपल fruits कहते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे देखिए कोकोनट आपने देखा होगा, सिंपल fruits है। ओके, दूसरा मैंगो आपने देखा होगा, सिंपल fruits होता है, एक सिंगल ओवरी से इसका डेवलपमेंट होता है। तीसरा हो जाएगा ऑरेंज, गुआवा, ये सभी fruits जो होते हैं वो क्या हैं, सिंपल fruits कहे जाते हैं। नेक्स्ट हो जाएगा यहाँ पर एग्रीगेट फ्रूट। एग्रीगेट जो फ्रूट होता है develop from several ovaries of the same flower, free carpels, जिसमें फ्री कार्पेल्स होते हैं, एक ही फ्लावर में पाए जाते हैं। अगर ऐसे फॉर्मेशन हो रहा है तो उसको एग्रीगेट फ्रूट बोलेंगे। अगला हो जाएगा कंपोजिट फ्रूट। कंपोजिट fruits क्या होते हैं, develop from a whole inflorescence, complete whole inflorescence से अगर फॉर्मेशन हो रहा है तो उसको कंपोजिट fruits बोलेंगे। For example pineapple, mulberry, jackfruit, इन सभी में पूरा का पूरा जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वही फ्रूट में कन्वर्ट हो जाता है, तो ऐसे कंडीशन में कंपोजिट fruits कहलाता है। एज सिंपल इज दैट। तो मोस्टली आपने क्या देखा कि थ्री टाइप्स के fruits होते हैं। दोस्तों अगर चैनल में पहली बार जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि नेक्स्ट जो लेक्चर है वो फटाफट आपको आसानी से नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। ओके, apple, apple यहाँ पर पहला fruits हमने रखा है, इसके बारे में आप आइए देख लेते हैं। इकोनॉमिक BOTANY में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि किसी भी प्लांट्स का आपको सबसे पहले उसका बॉटनिकल नेम लिखना होता है, फैमिली लिखना होता है और उसका वर्नाकुलर नेम, साथ ही यूज कौन सा पार्ट होता है वो लिखना होता है, इंपॉर्टेंट होता है। और इसके साथ साथ ही नेटिव कहाँ पर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं apple fruits, Malus pumila इसका बॉटनिकल नेम है, या मैलस डोमेस्टिका भी कह सकते हैं आप। रोजेसी फैमिली का ये फ्रूट है और जो इसका एडिबल पार्ट है यानी कि यूजफुल पार्ट होता है उसको हम थैलेमस के नाम से जानते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा, apple is the most important fruit of temperate region. Temperate region का मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रूट है ये, यानी कि ठंडे प्रदेश में ये प्राप्त होता है। And cultivated extensively in many part of the world. लगभग जिन जितने भी एरियाज में टेम्परेट एरिया जो होते हैं उन सभी टेम्परेट रीजन्स भाग में क्या बना, प्राप्त होता है, किसका कल्टीवेशन होता है, apple का। ठीक है। In India it is grown on a commercial scale mostly in hills of Kashmir, Shimla, Kullu and Kumaon. इन सभी हिल्स एरियाज में जो कि जहाँ पर टेम्परेचर हमेशा लो रहता है, तो इन सभी एरियाज में इसका कल्टीवेशन किया जाता है जब भारी मात्रा में। Leaves and white flowers are found together. Leaves और वाइट कलर का जो फ्लावर होता है वो ये दोनों एक साथ पाए जाते हैं। ठीक है, ठीक है, शॉर्ट ट्विग्स पे और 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 स्पोर्स पे। Fruit is a fleshy pome. Fruit कौन सा टाइप होता है, फ्लैशी पोम, यानी पोम टाइप का होता है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। Having a depression on other side, दोनों साइड में हल्का सा क्या होता है, ढसा हुआ रहता है। अगर आपको, आपको देखना है सेब को आप देखते हैं तो इस तरीके से आप देखेंगे, एक इधर साइड एंड पोर्शन पे और अपर पोर्शन पे देखें, दोनों साइड से हल्का ढसा हुआ है। ठीक है, यही कहा जा रहा है। कल्टीवेशन, अगर इसकी कल्टीवेशन की बात करें तो propagation is usually done by budding और वार एक ग्राफ्टिंग। ग्राफ्ट, ग्राफ्टिंग या बडिंग के माध्यम से इसका प्रोपागेशन किया जाता है। Pruning is done to stimulate growth, flowering and fruiting. Pruning जो होता है डन होता है किसके माध्यम से, stimulate growth, flowering and fruiting, यानी कि बरोबर इस प्लांट की जो छटाई की जाती है वो क्या करता है, प्लांट को ग्रो करने में हेल्प करता है, इसलिए ऐसे करते रहना चाहिए proper. Mature tree are pruned every year tightly. Mature जो ट्री होते हैं उसको प्रूनिंग एवरी ईयर टाइटली आसानी से अच्छे खासे से उसकी कटिंग करा देनी चाहिए। ठीक है। The fruits are picked up, fruits are picked up when they become mature. Fruit को कब निकाला जाता है, तोड़ा जाता है, जब क्या होगा, मेच्योर हो जाएगा। Some important varieties of apples are given below, यानी कुछ एप्पल्स की ऐसी वेराइटीज हैं जिनको जान लेना ज़रूरी है और वही उसी की खेती की जानी चाहिए, लगानी चाहिए। तो दिया गया है Amberry, red delicious, golden delicious, Newton wonder, beauty of Bath, early Sunbury E T C, ये सब इसकी वेराइटीज हैं एप्पल्स के। आगे बात करेंगे यूजेज पे, तो apple का क्या, क्या यूज है इस पर नज़र डालेंगे। पहला पॉइंट हो जाएगा field fruits are use for the preparation of jam.
कह रहा है कि जो इसके पील्ड fruits हैं उसका क्या बनाया जाता है, जाम बनाया जाता है। दूसरा पॉइंट है apple wines are produced by the fermentation of a mixture of apple juice and sugar juice. Sugar juice और apple जूस को मिला करके क्या बनाया जाता है, वाइन प्रोड्यूस किया जाता है। Apple cider is obtained by the alcoholic fermentation of the apple juice. Apple juice से क्या किया जाता है, साइडर प्राप्त किया जाता है या अल्कोहल प्राप्त, अ, का फर्मेशन किया जाता है। By the process of fermentation, किण्वन की प्रोसेस की जाती है और इतना ये सब तैयार किया जाता है इससे। Dehydrated apples, apple powders and dried apples are available in market. Dehydrated apples और apple के पाउडर्स, सूखे हुए एप्पल्स यानी ड्राइड एप्पल्स आसानी से मार्केट्स में अवेलेबल हैं और मिल जाते हैं। Dried apples are use in bakeries. Bakeries में भी ड्राइड एप्पल्स का यूज होता है। Apple butter is prepared by cooking the fruits with water. Apple butter भी क्या किया जाता है, प्रिपेयर बाय कुकिंग, कुकिंग के माध्यम से प्रिपेयर किया जाता है। अगला पॉइंट हो जाएगा apples are common, commonly eaten as such. Commonly ज़्यादातर इसको एज से ही खाया जाता है, ठीक है। It is rich in pectin, इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा पाई जाती है पेक्टिन की, विटामिन की, साल्ट की एंड ऑर्गेनिक एसिड की पाई जाती है। It is also considered as good source, also considered as good source of potassium. Potassium की मात्रा बहुत भारी मात्रा में पाई जाती है। The edible portion of fresh apple, edible portion of fresh apple contain calcium, magnesium, potassium, sodium, phosphorus, chlorine, sulphur and iron and minerals, other minerals भी इसमें पाए जाते हैं। तो मोस्टली apple में क्या-क्या पाया जाता है आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है apple, इसलिए आपको डेली कम से कम एक apple तो आपको खाना ही चाहिए। कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, सोडियम सब कुछ पाया जा रहा है। अगला पॉइंट हो जाएगा apples are rich in pectin and are use as a diarrhoea. देखिए पेक्टिन की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है और इसका यूजफुल इसलिए डायरिया को ख़त्म करने के लिए होता है। अगला है apple juice reduce cure tension. क्या करता है ये, apple के जू-, जूस लेने से लगभग जो टेंशन की प्रोसेस होती है, दिमाग में बहुत ज़्यादा टेंशन चलता रहता है, वो सब क्या होता है इससे रिड्यूस होता है। Apple is also regarded as stimulant for the heart. Heart के लिए ये क्या करता है, स्टिमुलेंट का काम करता है, स्टिमुलेंट का फंक्शन करता है।
It is reported to relieve physical heaviness and mental strain. Mental strain और हैवीनेस की प्रोसेस को क्या करता है, ये कम करता है। अगर आप एप्पल्स पर डे यूज करते हैं, लेते हैं, एक कम से कम खाते हैं, तो इससे इतना सारे बेनिफिट आपको मिलता है। इसलिए ये fruits काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे भी और भी ऐसे टाइप्स ऑफ fruits तमाम ऐसे हैं और भी बहुत सारे lectures हैं जो आपके सामने आएंगे, तो इसके लिए आप सब तैयार रहिए और हमारे साथ बने रहिए। बने रहने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, साथ ही बेल आइकन को दबाना होगा, जिससे कि आने वाले जो वीडियोज हैं आपको आसानी से मिल सके। इसके साथ ही आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर किसी भी बीएससी के कोर्स में क्या कर सकते हैं, किसी भी आप बीएससी के कोर्स में हो, किसी भी सेमेस्टर में हैं, तो सारे lectures लगभग चैनल पे लगभग पड़े हुए हैं। आप तुरंत playlist ओपन करिए और lectures को वॉच करिए। इसके साथ साथ ही अगर आपको आवश्यकता है BOTANYlecture के short Notes की, आप किसी भी semester से हैं तो तुरंत डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, संपर्क करिए और नोट्स लीजिए, पढ़ाई करिए अपनी, ठीक है। बेहतर यह होगा कि 400-500 की आप बुक लेंगे, उससे बेहतर होगा कि आप BOTANYlecture की short Notes कम से कम रेट में परचेज करिए और पढ़ाई करिए अपनी, ठीक है। धन्यवाद इस वीडियो में।